अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम लोग बात करेंगे कि आप लोगों ने अपने फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम्स की प्रिपरेशन किस तरह से स्टार्ट करनी है। सेकंड थिंग is that हम लोग इसी वीडियो में ये चीज़ भी डिस्कस करेंगे कि आप लोगों ने अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन बुक से करनी है या स्लाइड से करनी है, क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स को ये कन्फ्यूजन है कि वो बुक से स्टडी करें या स्लाइड से स्टडी करें, क्या स्लाइड्स उनका हंड्रेड परसेंट पेपर कवर करती हैं या नहीं करती। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग इस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो काइंडली आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये आप लोग से इनाम होता है, हमारे लिए मोटिवेशन होती है। सेकंड थिंग is that आप सब लोग कोशिश करो कि वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखो, सो that आप लोगों से किसी भी किस्म का पॉइंट, किसी भी किस्म की इन्फॉर्मेशन जो है वो मिस ना हो। क्योंकि स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वीडियो को कंप्लीट देखते नहीं हैं और एट the end वो सेम चीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ पूछते पूछ रहे होते हैं। ठीक है, सो वीडियो आप लोग एंड तक देखो, बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में मैं एक्सप्लेन करूँगा कि आप लोगों ने क्या करना है और किस तरह से करना है। देखो, हमारे पास पहली बात तो ये कि हमारे पास दो तरह के सब्जेक्ट होते हैं, कुछ मेजर्स होते हैं, कुछ माइनर्स होते हैं। अब जो आप लोगों के पास जो माइनर सब्जेक्ट्स हैं वो तो आप लोगों के पास हंड्रेड परसेंट आप लोगों की स्लाइड से कवर होते हैं। सो लिहाजा उन सब्जेक्ट्स के लिए आप लोग बुक्स बिल्कुल भी ना देखो, आप लोग स्लाइड देखो और मेन कैंपस की स्लाइड्स। ठीक है, ये नहीं कि आप लोग अपने कैंपस की स्लाइड देखो या अपनी इंस्टीट्यूट की स्लाइड देखो, वो भी आप लोग देख सकते हो, लेकिन मेन कैंपस की स्लाइड्स आप लोगों ने लाजमी देखनी है। उसकी वजह यह है कि हमारे पास जो पेपर होता है मोस्टली वो मेन कैंपस के टीचर्स ही बना रहे होते हैं। अब बात करते हैं मेजर्स की। अब मेजर्स में भी हमारे पास एनाटमी को छोड़कर बाकी जो दो दो मेजर सब्जेक्ट्स आते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे डीपीटी वालों के लिए फिजियोलॉजी और बायोमैकेनिक्स हैं, इसी तरह पैरामेडिक्स वालों के लिए फिजियोलॉजी और दूसरा उनका बायोकेमिस्ट्री है। तो ये भी स्लाइड से कवर होते हैं, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट कवर नहीं होते। ये राउंड अबाउट हम लोग कह सकते हैं कि ये आप लोगों के सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक या अप टू सेवेंटी फाइव परसेंट तक ये कवर होते हैं स्लाइड्स, अगर आप स्लाइड्स को अच्छी तरह से करो तो। ठीक है, और अगर आप स्लाइड्स के साथ साथ पास पेपर्स कर लेते हो तो फिर आप लोगों को एक्स्ट्रा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, एक्स्ट्रा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप जस्ट स्लाइड्स करो और पास पेपर्स करो, this is more than enough, means आप ईजिली एटी प्लस स्कोर कर सकते हो। अब आप लोगों के पास जो एक मेन सब्जेक्ट होता है एनाटमी, वो स्लाइड से कवर नहीं होता, उसके लिए आप लोगों को बुक पढ़नी ही पड़ेगी। चलो फिजियोलॉजी हमारा फिर स्लाइड से कवर हो जाता है, जो बायोकेमिस्ट्री या बायोमैकेनिक्स है वो भी स्लाइड से कवर हो जाता है। इसी तरह आप लोगों के पास बी एस एन के जो सब्जेक्ट्स हैं, एफ ओ एन और ये चीज़ें, ये स्लाइड से कवर हो जाती हैं। लेकिन जो मेन सब्जेक्ट है फर्दर एनाटमी की बात करूँ स्पेसिफिकली, स्पेशली एनाटमी की, तो वो आप लोगों का स्लाइड से कवर नहीं होता, तो उसके लिए आप लोगों को बुक्स पढ़नी पड़ेंगी। अब वो स्टूडेंट्स जो बाकी बुक्स भी पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग बुक्स पढ़ सकते हो, उसमें कोई मसला नहीं है, लेकिन स्लाइड्स आप लोगों का पेपर अब कवर कर लेंगी। ठीक है, सो मोस्टली स्टूडेंट्स की यही कन्फ्यूजन थी कि हम लोग स्लाइड से करें या बुक से करें। तो यार आप लोग स्लाइड से भी कवर कर सकते हो, लेकिन जब आप स्लाइड्स करते हो तो आप लोग पास पेपर लाजमी किया करो। ठीक है, पास पेपर्स बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को ये कुछ चीज़ समझ आ गई होगी एंड इन this and आप लोग अपने फर्स्ट सेमेस्टर की एग्जाम प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर सकते हो। Thank you.